हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सलेंस के इस प्लेटफॉर्म पे। तो लास्ट क्लास में हमने देखा था कि अध्याय चार सारणिक में हमारी योजना एवं रणनीति कैसे रहने वाली है। तो आज की इस क्लास में हम उस अपनी योजना एवं रणनीति को अंजाम देने वाले हैं। आज की क्लास से हम अपनी अध्याय चार सारणिक की जर्नी को शुरू करने वाले हैं। तो आप मेरे साथ बने रहिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही छोटी टॉपिक है और परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से यह बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय है। तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं। देखिए, पहला हमारा जो हेडलाइन रहेगा वो रहेगा सारणिक। सारणिक को बच्चों हम कहते हैं डिटर्मिनेंट। तो सारणिक हम कभी-कभी बोलेंगे और कभी-कभी डिटर्मिनेंट, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सारणिक को इंग्लिश में हम डिटर्मिनेंट कहते हैं। तो पहले हम इस परिभाषा को नहीं देखेंगे, पहले हम कुछ उदाहरण कंसिडर करेंगे। देखिए, कुछ उदाहरण देखते हैं। हमने आव्यूह देखा था, हमने लास्ट अध्याय में हम आव्यूह पढ़ के आए हैं। जो भी ऐसे बच्चे हैं जो आव्यूह नहीं पढ़े हैं, बच्चों आपसे निवेदन है कि आप सबसे पहले आव्यूह को पढ़ के आइए, क्योंकि आव्यूह के आगे का पार्ट है हमारा सारणिक। तो देखिए, आव्यूह में मैं क्या बताना चाहता हूं, हमने आव्यूह देखा था, ठीक है। आव्यूह को आव्यूह को प्रदर्शित करने का हमने तरीका देखा था कि आव्यूह को हम बड़े ब्रैकेट से प्रदर्शित करते हैं, यस सर, बड़े ब्रैकेट से। और कौन से ब्रैकेट से प्रदर्शित करते थे? सर्पाकार कोष्टक से। सर्पाकार कोष्टक को करली ब्रैकेट भी कहा जाता है। एवं किस प्रकार, एवं और एक, एक तरीके से हम प्रदर्शित करते थे इस दो डंडियों के माध्यम से। क्या ये आप जानते हैं? क्या ये आप जानते हैं? या आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। ये आव्यूह का क्या रहता था? आव्यूह का प्रदर्शित करने का सिंबल बोल सकते हैं या तो चिन्ह बोल सकते हैं। अब हमारा जो टॉपिक है वो है सारणिक। अब हम देखेंगे कि हम सारणिक को किस संकेत द्वारा प्रदर्शित करते हैं। देखिए, मैं हेडिंग डालता हूं। हेडिंग तो हमारा सारणिक ही है। मैं सारणिक के बारे में आपको बताता हूं कि सारणिक को हम कैसे निरूपित कर सकते हैं, किस सिंबल के द्वारा। देखिए, सारणिक को आप इस दो डंडियों के माध्यम से प्रदर्शित कर सकते हैं, एवं, एवं आप डी ई टी ब्रैकेट में कोई भी सारणिक अगर दिया हो, सारणिक ए दिया हो तो ए, बी दिया हो तो बी। यहाँ पे मैं ए लिया हूं, अब मान लीजिए कि सारणिक ए दिया होगा। और एक किस तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं, और हम प्रदर्शित कर सकते हैं इस डेल की आकृति को। ये आप देख रहे होंगे त्रिभुज की आकृति है, इसको यहाँ पे हम डेल कहेंगे। तो सारणिक को हम, सारणिक को हम इस तीन प्रकार के नोटेशन से हम प्रदर्शित कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया मेरा आव्यूह, आव्यूह का यह चिन्ह हो गया एवं यह सारणिक का चिन्ह हो गया। ये डीईटी क्या है? ये डीईटी का है मतलब है डिटर्मिनेंट। ठीक है, डिटर्मिनेंट का ये तीन पार्ट को लिए है, इसको डिटर्मिनेंट का डीईटी को लिए है। इसी इसी कारण मैंने आपको शुरू में बोला था कि सारणिक को डिटर्मिनेंट भी कहते हैं, यह आप जान लीजिए। देखिए मैं एक चीज बोल रहा हूं, उसको ध्यान से समझिएगा। मैं बोला कोई आव्यूह ए है, अच्छा आव्यूह ए है, मैं आव्यूह ए क्या होता है? A I J M cross N. ये आव्यूह ए में पढ़ के आए हैं, जहां आई क्या होता था? पंक्ति की संख्या, जे होता था स्तंभों की संख्या, यानी कि हम बोल सकते हैं पंक्तियों का स्थान भी बोलते थे हम और स्तंभों का स्थान भी होते थे। एम मेरा पंक्ति होता था और एन मेरा स्तंभ होता था। ये एक आव्यूह है। इस आव्यूह को अगर मेरे को सारणिक के रूप में व्यक्त करना है तो मैं कैसे करूंगा? देखिए सारणिक के रूप में व्यक्त करना है तो बस मुझे क्या करना है, इस आव्यूह का जो चिन्ह है उसे हटा देना है। इस आव्यूह का चिन्ह को क्या मैं हटा दूं तो मैं A I J M cross N ऐसे लिख सकता हूं। तो इसको मैं पढ़ूंगा आव्यूह ए और इसको मैं पढ़ूंगा सारणिक ए। ठीक है, चिन्ह से हमें पता करना है कि जहां पे भी यह चिन्ह दिखा तो वो आव्यूह की बात कर रहा है, जहां भी यह चिन्ह दिखा तो वह सारणिक की बात कर रहा है। यहां तक आपको समझ में आया? तो तो मैं तो सारणिक को और भी संकेत से प्रदर्शित कर सकता हूं। तो इस आव्यूह को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं। अगर मेरे को सारणिक लिखना है तो मैं इसको और कैसे लिख सकता हूं? देखो तीनों तरीके से बता रहा हूं। चाहे ए लिख सकता हूं, या डिटर्मिनेंट ऑफ ए लिख सकता हूं, या ए लिख सकता हूं। इन सब का मतलब एक ही है, इन सब का मतलब एक ही है, सबका मतलब एक ही है, है ना। तो ये मेरा क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ ये जो ऊपर वाला है, सिर्फ और सिर्फ ये जो ऊपर वाला है, यहाँ पे मैं इसको बंद करता हूँ इस बॉक्स से, यह मेरा आव्यूह है। बाकी जो मैंने लिखा है, बाकी जो मैंने नीचे लिखा हुआ है, बाकी जो मैंने लिखा हुआ है ये, ये क्या है, एक, एक सारणिक है, और ये क्या है, एक सारणिक है। तो मैंने क्या देखा कि मैं एक आव्यूह को सारणिक के रूप में प्रदर्शित कर सकता हूं। हाँ भाई, इस आव्यूह को मैं सारणिक के रूप में प्रदर्शित कर सकता हूं। अब मैं अपने परिभाषा में आता हूं। देखिए, एन कोटि के प्रत्येक वर्ग आव्यूह को, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा वर्ग आव्यूह, ठीक है, बाद में बताऊंगा कि क्यों वर्ग होता है, हम आगे चल के देखेंगे कि क्यों वर्ग आव्यूह। देखो, एन कोटि के प्रत्येक वर्ग आव्यूह ए बराबर ए आई जे, ये ए बराबर ए आई जे को एक संख्या द्वारा संबंधित करा सकते हैं। हमने देखा था कि एक आव्यूह के अंदर बहुत सारे अवयव रहते हैं, यही बोल रहे हैं एक संख्या द्वारा संबंधित करा सकते हैं।
इस आव्यूह को, जिसे वर्ग आव्यूह का सारणिक कहते हैं, जिसे वर्ग आव्यूह का सारणिक कहते हैं। देखो ये आव्यूह है, ये आव्यूह है, ये एम क्रॉस एन कोटि का आव्यूह है। इस आव्यूह में बहुत सारे अवयव होते हैं, पिछली पिछली अध्याय में हमने देखा था। तो इस आव्यूह को हम सारणिक के द्वारा प्रदर्शित कर सकते हैं, यह लाइन यही कह रहा है। तो मैं एक कंक्लूजन निकाल सकता हूं कि प्रत्येक प्रत्येक वर्ग आव्यूह को हम सारणिक कहते हैं या सारणिक के रूप में निरूपित कर सकते हैं। ठीक है, देखिए इसे इसे देखिए ये बोला है जिसे डिटर्मिनेंट ए, इसको सारणिक ए कहूंगा, डिटर्मिनेंट ए या डेल के द्वारा निरूपित किया जा सकता है। समझ गए? तो सारणिक को मैं कैसे निरूपित कर सकता हूं? दो डंडियों के द्वारा एवं डीईटी डिटर्मिनेंट ए द्वारा एवं डेल के द्वारा। ठीक है, तो यहां तक क्या आपको समझ में आया? तो इस पूरे चीज को एक एक करके आप उतारिए, परिभाषा लिखिए और ये जो मैं लिखा हूं उसे आप अपनी कॉपी में डिक्टो उतारने की, आपको उतारना ही है, ऐसे डिक्टो आपको उतारना है। चलिए अब देखिए नेक्स्ट स्लाइड में क्या दे रहा है। अब एक उदाहरण दिया, देखिए आव्यूह ए डी सी डी को हम सारणिक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं ऐसे। अरे हाँ भाई, क्यों नहीं कर सकते? पिछली पिछली ही हमने स्लाइड में हमने देखा, पिछले स्लाइड में हमने क्या देखा कि आव्यूह ए था, हमारे पास आव्यूह ए था A I J, A I J M cross N, यही था। इसको सारणिक के रूप में लिखना था तो मैं ऐसे लिख सकता हूं या डिटर्मिनेंट ऑफ ए लिख सकता हूं। बच्चों यहाँ पे ए है इसलिए ए लिख रहा हूं, यहाँ बी रहता तो वहां पे बी लिखता, और इसे मैं डेल से भी प्रदर्शित कर सकता हूं और A I J M cross N लिख सकता हूं। इस आव्यूह को मैंने सारणिक के रूप में लिख दिया। प्रश्न यही कर रहा, कह रहा है कि आव्यूह ए को, आव्यूह ए को हम सारणिक में व्यक्त कर सकते हैं। ये देखो ऐसे व्यक्त किया है, यहाँ पे दिखाई दिया कैसे व्यक्त किया है। यहाँ पे देखो आव्यूह ए, आव्यूह ए क्या दिया हुआ है मेरे पास, बताइए। आव्यूह ए बताइए क्या दिया हुआ है, A D C D, A D C और डी। अगर मैं आपको पूछूं ये कितने बाय का, कितनी बाई का कोटि है, कितने बाय कितने का कोटि है, तो आप पहले भी पढ़ चुके हैं, ये दो बाई दो का है। कैसे आया? यहाँ पे पंक्तियों की संख्या दो है। कैसे आया? यहाँ पे पंक्तियों की संख्या दो है, देखिए है कि नहीं बताइए। यहाँ पे पंक्तियों की संख्या दो है, ये देखो पंक्तियों की संख्या दो है, और यहाँ पे स्तंभों की संख्या भी तो दो है, यहाँ पे स्तंभों की संख्या भी दो है। तो ये जो पहले रहता है पंक्ति की संख्या रहता है, पंक्ति की संख्या दो, स्तंभों की संख्या दो, मतलब यह दो बाई दो का आव्यूह है।
अब मैंने कहा कि इसे आप सारणिक के रूप में व्यक्त करें तो कर देते हैं ना, सारणिक के रूप में व्यक्त करेंगे। देखो आप कोई भी तीन सिंबल या तीन चिन्ह ले सकते हैं, या तो आप क्या ले सकते हैं, या तो आप ये लीजिए, ये लीजिए या ये लीजिए। मुख्यतः हम इस सिंबल को ज़्यादा देखते हैं, मुख्यतः हम इस सिंबल को ज़्यादा देखते हैं। तो देखिए क्या बोल रहा है हमारा कि ए आव्यूह को आप सारणी के रूप में प्रदर्शित करिए, तो कर देते हैं। बस यहाँ पे जो बड़ा ब्रैकेट है, बड़ा ब्रैकेट मत लेना, एक सीधी डंडी खींचना है। तो लिख देते हैं ए बी, यहाँ पे बी नहीं है, ए डी सी डी, ये भी दो बाई दो का है। क्या ये भाई, ये भी दो बाई दो का सारणिक है? हाँ भाई, क्योंकि इसमें पंक्तियों की संख्या, इसमें पंक्तियों की संख्या दो है और इसमें स्तंभों की संख्या दो है। ये हम आव्यूह में बहुत अच्छी तरीके से देखे थे और इसमें भी देखेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये पूरा पेज में लिखिए बहुत अच्छे तरीके से, ये परिभाषा लिखिए, एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों को उतारिए, ठीक है। उसके बाद आप ये एक उदाहरण के तौर पे लिखिए और इसे और इसे उतारिए। बच्चों नोट्स बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करना है हमें। देखिए अब पंक्ति और स्तंभ हम आव्यूह में भी देखे हैं, हम सारणिक में भी देखेंगे। हम देखिए क्या बताए थे कि कोई भी, कोई भी जो हमारी जो लाइन है वो बाएं तरफ से दाएं तरफ जाती है, बाएं तरफ से दाएं तरफ जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, पंक्ति कहते हैं। क्या ये हमने आपको बताया था आव्यूह में, जिसा आपने बताया था। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं पंक्ति, इसको हम कहते हैं पंक्ति। बताइए ये आपको क्लियर है? ये सब पंक्ति कहलाता है और पंक्ति को हम बोलते हैं row, R O W, R O W, ठीक है, आर ओ डब्ल्यू, ठीक है। तो ये देखो ये पहली पंक्ति है, तो मैं इसको क्या आर वन कह सकता हूं? आर वन से प्रदर्शित करते हैं पहली पंक्ति को, आर मतलब ये रो, ठीक है। और ये दूसरी पंक्ति है तो ये are to, तीसरी पंक्ति है आर थ्री, तो ये चौथी पंक्ति आर फोर, ऐसे करके चलते जाएगा, पांचवी पंक्ति, छठवीं पंक्ति। जो भी बाएं तरफ से दाएं तरफ जाता है उसको हम पंक्ति कहते हैं। तो स्तंभ किसको कहते हैं, स्तंभ किसको कहते हैं, आप मेरे से पहले लिखिए, आप मेरे से पहले लिखिए, आप आव्यूह में पढ़ चुके हैं। स्तंभ जो वो कहलाता है जो ऊपर से नीचे की ओर जाता है, जो ऊपर से नीचे की ओर जाता है उसको हम क्या कहते हैं, स्तंभ कहते हैं। ये सभी चीजें मेरी स्तंभ कहलाने वाली है, ये सभी स्तंभ, ये सभी क्या है, स्तंभ है।
ये सभी क्या कहलाता है? स्तंभ कहलाता है। ये देखो, इसको मैं स्तंभ लिख देता हूं। और स्तंभ को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्तंभ को इंग्लिश में क्या कहते हैं बताइए। आपको ये बताया जा चुका है, स्तंभ को इंग्लिश में कॉलम कहा जाता है। Column, C O L U M N, column, है ना। तो ये मेरा पहला पंक्ति है, पहला पंक्ति है तो मैं इसको सी वन करूंगा, यानी कि पहला कॉलम, और कॉलम को स्तंभ बोलते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? सी टू, यह सी थ्री और ये सी फोर। समझ में आया? तो जो बाएं से दाएं तरफ होगा वह पंक्ति रो कहलाएगा, जो ऊपर से नीचे की तरफ होगा वो कहलाएगा स्तंभ अर्थात कॉलम। अब देखिए मैं पंक्ति और स्तंभ को एक साथ बना रहा हूं। पंक्ति और स्तंभ को हम एक साथ बनाते हैं क्योंकि किसी भी आव्यूह और सारणिक में पंक्ति और स्तंभ एक साथ आता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप मुझे बताएंगे, यहाँ पे आप मुझे बताएंगे कि कितनी पंक्ति मैंने लिया है और कितना कॉलम मैंने लिया है। चलिए बताइए, आप बताइए मैंने कितनी पंक्ति लिया है और कितना कॉलम लिया है। क्या आप बता सकते हैं? क्या क्या आप बता सकते हैं कितनी पंक्ति लिया है मैंने? अरे तीन पंक्ति लिया है मैंने। कैसे? R one, R two, R three, ये हुआ C one, C two, C three, तीन पंक्ति और तीन कॉलम लिया। तो पंक्ति हमने देखा और स्तंभ हमने देखा कि जो भी बाएं से दाएं पंक्ति, ऊपर से नीचे कॉलम। यहाँ पे हमने देखा हमने तीन पंक्ति लिया है और यहाँ पे हमने तीन कॉलम लिया है। यहाँ पे देख लिए हम पंक्ति को समझ लिए और कॉलम को समझ लिए। अब क्या है सारणिक की कोटि, ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेंट क्या होता है। सारणिक की कोटि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आव्यूह की कोटि होती थी वैसा ही सारणिक की कोटि है। मैं आव्यूह का कोटि में क्या बताया था, देखिए आव्यूह का कोटि की बात कर रहा हूं मैं, आव्यूह के कोटि की बात कर रहा हूं। मैंने लिया आव्यूह ए, मैंने लिया आव्यूह, आव्यूह ए के बारे में मैं बताता हूं, आव्यूह ए, ठीक है, आव्यूह ए। अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि सर हम सारणिक पढ़ रहे हैं तो आव्यूह की बात क्यों कर रहे हो? बच्चों सारणिक जो है आव्यूह पे आश्रित है। अगर आपको सारणिक पढ़ना है तो आपको आव्यूह जानना पड़ेगा, ठीक है। और इसका अंतर भी करवाऊंगा मैं बहुत अच्छे तरीके से। देखो आव्यूह ए, आव्यूह ए मैं ऐसे लिखता हूं, कैसे लिखता हूं देखिए, A I J M cross N. ये जो एम क्रॉस एन है ना, ये जो एम क्रॉस एन है, यही मेरा क्या होता था, यही मेरा क्या होता था, आव्यूह की कोटि होती थी। अगर मैं आव्यूह की कोटि लिखूं, आव्यूह की कोटि, आव्यूह की आव्यूह की कोटि। तो आव्यूह की कोटि क्या होता था आप बताइए, आव्यूह की कोटि क्या होता था बताइए, आप क्या बता सकते हो क्या? आव्यूह की कोटि होता था पंक्ति की संख्या, जिसको हम m से डिनोट करते हैं, गुणा स्तंभ की संख्या। क्या होता था? M cross N. जहां पे ये जो है ना, जहां पे ये जो m है मेरा, ये m, वो क्या होता था? पंक्ति, पंक्ति की संख्या। ये जो m है, ये m होता था पंक्तियों की संख्या, या कह लीजिए पंक्ति की संख्या, पंक्तियों, पंक्तियों की संख्या होता था। बताइए पंक्तियों की संख्या, क्या पंक्तियों की संख्या? M, M होता था भाई पंक्तियों की संख्या। और n क्या होता था? ये जो n है, ये n क्या होता था बताइए, ये n, इसको मैं ऐसे दिखा रहा हूं, ये n क्या होता था? N होता था स्तंभों की संख्या। क्या होता था? M, स्तंभों की संख्या। चलो इसको भी लिख देखते हैं, स्तंभों की संख्या, स्तंभों की संख्या, स्तंभों की संख्या। बच्चों एकदम जैसे मैं लिखा रहा हूं वैसे ही लिखना बहुत जरूरी है, अभ्यास प्रश्न में आपका काम आएगा। तो आव्यूह की कोटि क्या होती है? आव्यूह की कोटि होती है पंक्तियों की संख्या गुणा स्तंभों की संख्या। इसको एक बहुत अच्छे ब्रैकेट में आप बंद कीजिए, ये होता है आव्यूह की कोटि। तो सर सारणिक की कोटि क्या होता है? सारणिक की कोटि भी यही होती है, सारणिक की कोटि भी होती है पंक्तियों की संख्या गुणा स्तंभों की संख्या। अब मैं सारणिक की कोटि की अगर मैं बात करूं, सारणिक की कोटि की बात कर रहा हूं, इसको सारणिक के फॉर्म में लिख सकते हो क्या? हाँ लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं? बस हमें क्या करना है कि जो इसका सिंबल है वही बदलना है। ये देखो यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट था, यहाँ पे एक लाइन वाला सिंबल है, तो ये क्या हो गया? सारणिक ए। ये आव्यूह के बारे में बात कर रहा था, ये सारणिक के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ लिख देता हूँ, ये मैं आव्यूह के बारे में मैं बात किया, आव्यूह, ये मैं आव्यूह के बारे में बात किया। अब मैं सारणिक के बारे में बात कर रहा हूँ, सारणिक, ये लो, ये हुआ सारणिक और ये हुआ आव्यूह, ठीक है। तो मैं इस आव्यूह को इस सारणिक के रूप में प्रदर्शित किया। अब मैं क्या देख रहा हूं? सारणिक की कोटि अर्थात ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेंट। चलिए क्या होता है सारणिक की कोटि? सारणिक की कोटि, सारणिक की कोटि, सारणिक की कोटि। बताइए भाई सारणिक की कोटि क्या होती है? यही तो होती है सारणिक की कोटि, पंक्तियों की संख्या गुणा स्तंभों की संख्या, M by N, M by N। इसमें लगा लीजिए एक बॉक्स, इसको एक बॉक्स से बंद करो, देखो, एक चीज से दो दो फायदे हो गए भाई। आव्यूह की कोटि भी यही होती है, आव्यूह की सारणिक भी यही होती है। जहां m क्या है, स्तंभों की संख्या नहीं, m क्या है यहाँ पे, पंक्तियों की संख्या, और n क्या है, स्तंभों की संख्या। बताइए ये आपको क्लियर हुआ क्या? तो अभी मैंने देखा, अभी मैंने देखा कि हम पंक्ति और स्तंभ को देखें, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और क्या देखा मैंने, सारणिक की कोटि के बारे में, सारणिक की कोटि के बारे में देखे। अब हम इसके आगे की चीज को नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि आगे और क्या-क्या सारणिक में होता है। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।